हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी यहाँ पे Indian Railway की तरफ से, रेल मंत्रालय की तरफ से ये ऑफिशियली notification जारी कर दी है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि यहाँ पे इन्होंने कौन कौन सी पोजीशन निकाली है और उसके अकॉर्डिंग इन्होंने एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रखा है, वो मैं आपको वीडियो के अंदर पहले बता देता हूँ। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा टेक्नीशियन का पोजीशन, जिसके अंदर अगर आपने यहाँ पे I T I कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा सुपरवाइजर का पोजीशन, जिसमें अगर आपने यहाँ पे I T I कर रखा है या फिर आपने तीन साल का डिप्लोमा कर रखा है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको देखने को मिलेगा ड्राफ्टमैन का वैकेंसी, तो यहाँ पे अगर आपने I T I किया है या फिर डिप्लोमा किया है ड्राफ्टमैन के लिए आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी, और यहाँ पे अगर आपने कर रखा है बी बी टेक या फिर डिप्लोमा तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जूनियर इंजीनियर के लिए बी बी टेक और डिप्लोमा दोनों कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको असिस्टेंट इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिलेगा, यहाँ पे only for B B tech वाली अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको डिजाइन इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिलेगा, जिसके अंदर अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक किया है या फिर डिप्लोमा कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता दिया और कौन कौन सी पोजीशन रहेगी वो आपको बता दी। और ये notification यूट्यूब पे सबसे पहले अपडेट दे रहा हूँ क्योंकि आज ही जारी किया गया है, इसीलिए वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि हमारा भी मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। और अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास notification आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे इन्होंने सैलरी क्या रखा है। तो यहाँ पे जो आपका मैक्सिमम सैलरी रहेगा वो आपका मैं पर एनुअल बता रहा हूँ, यहाँ पे eight point nine L P यहाँ पे इन्होंने रखा है, जो कि notification के अंदर मेंशन किया गया है। और इसको ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हैं बिल्कुल आप एलिजिबल है। परमानेंट सरकारी नौकरी आपको देखने को मिलेगा, ये आपका सरकारी नौकरी रहेगा, सैलरी आपका बढ़िया देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे मजे की बात यह है कि आपको एक रुपया भी पे नहीं करना, क्योंकि फॉर्म आपका फ्री का रहेगा, तो हर कोई बच्चा इसको अप्लाई कर सकता है, चाहे आप इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हैं आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बेसिकली दो notification जारी किए हैं, दोनों को हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। और इससे पहले इस वीडियो के जो लाइक का टारगेट हमने रखा है वो रखा है यहाँ पे बारह सौ प्लस आपको लाइक करवा देना है, अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और ध्यान रखिएगा कमेंट बॉक्स के अंदर आप अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जैसे कि आपने कौन सी ब्रांच में डिप्लोमा बी बी टेक कर रखा है, कौन से ट्रेड के अंदर I T I कर रखा है, आपने ग्रेजुएशन किस में कर रखा है, आपका पास आउट ईयर कौन सा है, फ्रेशर हो कि एक्सपीरियंस हो और कहाँ पे अभी जॉब सर्च कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ताकि नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको वही अपडेट दूंगा जो आपने कमेंट बॉक्स में मुझको बताया है। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दें, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का notification सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने डायरेक्टली ऑफिशियली notification को डाउनलोड कर लिया है, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो हम बात करेंगे उन्हीं पॉइंट के बारे में जो मैंने हाईलाइट कर रखा है, ताकि आप में से किसी का भी टाइम वेस्ट ना हो। देखिए यहाँ पे इन्होंने दो notification जारी किए हैं, हम दोनों को वन बाय वन डिस्कस कर लेंगे अच्छे से।
देखिए यहाँ पे जो वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी राइट्स लिमिटेड की तरफ से वैकेंसी आपको देखने को मिल जाती है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंडर ये काम करता है। रेलवे का ही कंपनी आपको देखने को मिल जाता है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे सिलेक्शन जो आपका रहेगा वॉक इन इंटरव्यू के बेस पे आपको देखने को मिलेगा। तो दो नोटिफिकेशन है, दोनों के अंदर अलग अलग वॉक इन इंटरव्यू के वेन्यू मेंशन किए गए हैं। आपको अलग अलग जाना पड़ेगा। अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पे जाके आपको अपने वॉक इन इंटरव्यू को अटेंड करना पड़ेगा, उसी के बेस पे आपका सिलेक्शन यहाँ पे रहेगा। साथ ही साथ यहाँ पे बात कर लेते हैं कि कौन कौन सा पोजीशन आपको देखने को मिलेगा और कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी आपको देखने को मिल जाती है। तो पूरा चार्ट मेंशन कर रखा है, आपका पोस्ट के बारे में बता रखा है, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी को यहाँ पे मेंशन कर दिया है। तो यहाँ पे कुछ वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे H V S C engineer की वैकेंसी रहेगी, लाइक आपको असिस्टेंट इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिलेगा। कुछ वैकेंसी यहाँ पे आपको जूनियर इंजीनियर की देखने को मिल जाती है, जिसके अंदर अगर आपने यहाँ पे डिप्लोमा कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। और असिस्टेंट इंजीनियर के लिए अगर आपने बी बी टेक किया तो आप एलिजिबल रहेंगे। और कुछ वैकेंसी जो आपको देखने को मिलेगी, ड्राफ्टमैन का वैकेंसी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे कौन अप्लाई कर सकता है, अगर आपने I T कर रखा है या फिर अगर आपने यहाँ पे डिप्लोमा कर रखा है, आप यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे, इसको अप्लाई कर सकते हैं। अलग अलग ब्रांचेज आपको देखने को मिलेगी, civil, mechanical, electrical, production, metallurgy और भी अदर ब्रांचेज आपको देखने को मिल जाती है। लगभग सारी ब्रांचेज आपको देखने को मिल जाएगी। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको कवर करना चाहता हूँ, यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है। मिनिमम एक्सपीरियंस आपके पास एक साल का होना चाहिए। अगर आपने एक साल किसी भी कंपनी में काम कर रखा है, किसी भी प्राइवेट कंपनी में काम कर रखा है, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी बड़ी आपको देखने को मिलेगा। सैलरी आपका रहेगा लगभग आठ लाख रुपए पर एनुअल सैलरी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब डायरेक्टली बात कर लेते हैं यहाँ पे एज क्राइटेरिया के बारे में। तो आपका जो एज क्राइटेरिया यहाँ पे इन्होंने रखा है वो चालीस साल रहेगा। ये रहेगा जनरल और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए। और अगर आप यहाँ पे कैटेगरी में आते हैं ओ बी सी कैंडिडेट को तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। एस सी एस टी कैंडिडेट को यहाँ पे पाँच साल तक का एज रिलैक्सेशन आपको देखने को मिल जाता है। एज काउंट होगा यहाँ पे एक जुलाई दो हज़ार तेईस तक आपका एज यहाँ पे काउंट होने वाला है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा है उसके बारे में। हम बात करेंगे उन वैकेंसी की तरफ जिसके अंदर मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा है। कुछ वैकेंसी के अंदर आठ साल का मांगा है, इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पे बात कर लेते हैं आपका जो वैकेंसी रहेगा सिविल इंजीनियर का वैकेंसी आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाला गया है। सिविल इंजीनियर का वैकेंसी रहेगा, जूनियर इंजीनियर का। इसके अंदर पाँच साल का यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा है। और अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है इसको अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही आपके मैकेनिकल वालों के लिए वैकेंसी है, अगर आपने मैकेनिकल के अंदर बी बी टेक किया है इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ ये भी आपका मैकेनिकल के अंदर वैकेंसी रहेगा, इसमें अगर आपने मैकेनिकल में बी बी टेक किया है तो H V S C engineer के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे इलेक्ट्रिकल वालों के लिए जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी। तो अगर आपने यहाँ पे इलेक्ट्रिकल के अंदर बी बी टेक किया है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट वैकेंसी देखने को मिलेगा यहाँ पे मैकेनिकल वालों के लिए। तो अगर आपने मैकेनिकल के अंदर बी बी टेक कर रखा है इसको अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे, अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है मैकेनिकल में, इंस्ट्रूमेंटेशन के अंदर, या फिर आपने कर रखा है इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में, इसको अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल तक का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा है। नेक्स्ट वैकेंसी रहेगा सिविल वालों के लिए, इसमें भी पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा है। अब आता है आपका ड्राफ्टमैन का वैकेंसी। तो अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, I T कर रखा है ड्राफ्टमैन में, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका एक्सपीरियंस मांगा है तीन साल का, I T वालों के लिए कम एक्सपीरियंस मांगा है। नेक्स्ट वैकेंसी देखने को मिलेगा यहाँ पे, अगर आपने डिप्लोमा किया है या फिर I T I किया है ड्राफ्टमैन में, सिविल डिपार्टमेंट में, इसको अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे इन्होंने मांगा है। नेक्स्ट रहेगा अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं ड्राफ्टमैन के अंदर, इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में डिप्लोमा किया है, इसमें तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा है। नेक्स्ट रहेगा यहाँ पे अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल में, इसको अप्लाई कर सकते हैं, तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा है। नेक्स्ट रहेगा अगर आपने डिप्लोमा किया यहाँ पे सिविल में या फिर I T I कर रखे हैं यहाँ पे ड्राफ्टमैन में सिविल में, इसको अप्लाई कर सकते हैं, तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे इन्होंने मांगा है। नेक्स्ट रहेगा ये भी आपका सिविल डिपार्टमेंट के अंदर वैकेंसी है, ये आपका रहेगा यहाँ पे डिप्लोमा कर रखा है सिविल मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल में, या फिर I T कर रखा है यहाँ पे ड्राफ्टमैन में, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा है। तो एक साल की जो एक्सपीरियंस वाली वैकेंसी है उसको मैं आपको बताऊंगा, जो कि सेकंड नोटिफिकेशन में है, उसको भी हम डिस्कस कर लेंगे। यहाँ पे आपका जो रहेगा ये आपका जो रिलैक्सेशन आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है। साथ ही साथ बात की जाए कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, जैसे कि यहाँ पे जो एक्सपीरियंस का वेटेज बहुत कम रखा है, दस परसेंट यहाँ पे एक्सपीरियंस का वेटेज रखा है, बाकी आपका डिपेंड करेगा नब्बे परसेंट इंटरव्यू के बेस पे आपका डिपेंड करने वाला है। इंटरव्यू को यहाँ पे नब्बे परसेंट आपका रखा है, जिसमें आपका टेक्निकल जो रहेगा परसेंटेज वो साठ परसेंट रहेगा और जो आपका कम्युनिकेशन का रहेगा वो आपका तीस परसेंट आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो अगर आप इन दो एरिया पे फोकस करेंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट यहाँ पे सिलेक्शन देखने को मिलेगा, क्योंकि एक्सपीरियंस का वेटेज यहाँ पे दस परसेंट रखा गया है। बाकी यहाँ पे सैलरी जो आपका रहेगा, मैंने आपको बताया था कि मैक्सिमम सैलरी आपका eight point two six L P आपको देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एक रुपये भी पे नहीं करना, जो कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बता दिया कि आपको एक रुपये भी पे नहीं करना, ये फॉर्म आपका फ्री का रहने वाला है, इसको हर कोई बच्चा अप्लाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा डायरेक्टली इंटरव्यू देने के लिए, जो कि आपको जाना है यहाँ पे गुवाहाटी पे आपको जाना पड़ेगा, जो कि ये वेन्यू आपका रहेगा। गुवाहाटी जाके आपको अपने वेन्यू पे इंटरव्यू अटेंड करना पड़ेगा, जो कि इंटरव्यू यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा। अट्ठाईस तारीख का इंटरव्यू है, तो आपको अपने डॉक्यूमेंट लेके जाने पड़ेंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे इन्होंने डिटेल से बता रखी है। तो इस नोटिफिकेशन को आप अच्छे से रीड कर सकते हैं। बाकी इंपॉर्टेंट डेट के बारे में मेंशन कर रखा है, इसका जो लास्ट डेट रहेगा यहाँ पे वो रहेगा सात अगस्त दो हज़ार तेईस, इसका लास्ट डेट आपको देखने को मिलेगा। बाकी बात कर लेते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पे जो नोटिफिकेशन उन्होंने निकाला है वो निकाला यहाँ पे डायरेक्टली राइट्स की तरफ से रहेगा, वॉक इन इंटरव्यू के बेस पे सिलेक्शन देखने को मिलेगा। और यहाँ पे सुपरवाइजर का वैकेंसी है, ड्राफ्टमैन का वैकेंसी है, क्वालिटी एश्योरेंस के अंदर वैकेंसी है, फील्ड क्वालिटी कंट्रोल का वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। एज आपका वही रहेगा, सेम आपका चालीस साल का रहेगा और यहाँ पे एक जुलाई दो हज़ार तेईस तक आपका एज काउंट होने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पे जो एक्सपीरियंस मांगा है मिनिमम आपका एक साल के पास एक साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। अगर आपने यहाँ पे दसवीं के बाद I T कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। सारे ट्रेड आपको देखने को मिल जाते हैं। ड्राफ्टमैन की पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। सुपरवाइजर के लिए अगर आपने बैचलर डिग्री कर रखा है यहाँ पे सिविल में इसको अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल तक का एक्सपीरियंस यहाँ पे इन्होंने मांगा है। नेक्स्ट रहेगा अगर आप अप्लाई कर रहे हैं क्वालिटी एश्योरेंस के अंदर तो आपने बी बी टेक कर रखा है सिविल में, या फिर अगर आपने यहाँ पे कर रखा है B B tech electrical electronics power supply के अंदर, ये सारी ब्रांचेज हैं इसमें कर रखा है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आपने बी बी टेक कर रखा है मैकेनिकल के अंदर या फिर मैकेनिकल से रिलेटेड किसी भी ब्रांच में इसको अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल तक का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए किसी भी प्राइवेट कंपनी के अंदर। अगर आप अप्लाई कर रहे हैं फील्ड क्वालिटी कंट्रोल इंजीनियर की पोजीशन के लिए तो आपने यहाँ पे डिप्लोमा किया है सिविल के अंदर, मैकेनिकल में या इलेक्ट्रिकल के अंदर, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल तक का एक्सपीरियंस यहाँ पे आपसे मांगा है। बाकी यहाँ पे भी आपको एक रुपया पे नहीं करना, ये फॉर्म आपका फ्री का देखने को मिलेगा। सेम रहेगा, इंटरव्यू पे डिपेंड करेगा। नाइन्टी परसेंट यहाँ पे इंटरव्यू का वेटेज यहाँ पे दिया है और यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी कर रखा है कि एक रुपये भी आपको यहाँ पे पे नहीं करना। सी टी सी के बारे में बता रखा है, यहाँ पे जो आपका सैलरी रहेगा लगभग पाँच लाख रुपए पर एनुअल सी टी सी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे इन्होंने पूरा बता रखा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन फीस यहाँ पे आपका जीरो रुपये रहने वाला है, तो एक रुपये भी यहाँ पे आपको पे नहीं करना। बाकी बात की जाए यहाँ पे अप्लाई कैसे करना रहेगा, डायरेक्टली आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप जा सकते हैं यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू देने के लिए। राजस्थान में यहाँ पे जयपुर के अंदर इसका वॉक इन इंटरव्यू रखा है जो कि यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा अट्ठाईस सात दो हज़ार तेईस को। ये वॉक इन इंटरव्यू आपका यहाँ पे कंडक्ट होने वाला है। बाकी पूरा डिटेल्स यहाँ पे बता रखा है, तो आप इसको अच्छे से यहाँ पे देख लीजिएगा। इंपॉर्टेंट डेट के बारे में इन्होंने सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन कर दी है। और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट रहता है, कोई क्वेरी रहती है, कुछ पूछना रहता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है। एंड कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना कि आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं। ऑल the very best, जय हिंद।